आज मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ एक महाराष्ट्रियन स्नैक की रेसिपी कोथिंबीर वडी। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस बनती है, बहुत ही क्रिस्पी और करारी बनती है। यहाँ पर मैंने इसके मसाले को जो है बहुत ही अलग तरीके से बनाया है, जिससे कि ये वड़ियाँ जो है बहुत ही फ्लेवरफुल बनेगी, बहुत ही टेस्टी बनेगी। इसे आप बच्चों की छोटी मोटी भूख के लिए उन्हें बनाकर दे सकते हैं, उनको बहुत ही पसंद आएगी और हेल्दी तो ये है ही। टी टाइम के लिए ये परफेक्ट snacks है और त्यौहार आ रहे हैं जैसे कि जन्माष्टमी है, गणेश चतुर्थी है, तो भगवान के भोग के लिए भी इसे आप बना सकते हैं। सिर्फ यहाँ पर मैंने जो है लहसुन का उपयोग किया है, उसे आप स्किप कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं, बनाते हैं कोथिंबीर वडी।
अगर मेरी वीडियोस आपको अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।
कोथिंबीर वडी बनाने के लिए हमने यहाँ पर जो है एक गुच्छी धनिया लिया है, इसको अच्छे से धो लिया है, इसकी सारी मिट्टी वगैरह हमने निकाल ली है और पत्ते पत्ते हमने लेना है, यहाँ पर डंठल बिल्कुल भी नहीं लेना है। और इसका सारा पानी जो है अच्छे से सुखा लेना है, अच्छे से धनिया को ड्राई कर लेना है और इसके बाद में इसको बारीक बारीक काट लेना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने धनिया को बारीक बारीक काट लिया है। अब कोथिंबीर वडी के बहुत ही अच्छे फ्लेवर के लिए हमने यहाँ पर पैन में दो बड़े चम्मच मूंगफली ऐड कर दी है और इसको भून लिया है। एक बड़ा चम्मच साबुत धनिया और Jeera ऐड कर दिया है, एक छोटा चम्मच। इसको भी अच्छे से भून लेंगे। गैस की फ्लेम को हमने यहाँ पर कम रखना है। एक बड़ा चम्मच हम Til ऐड कर देंगे और इन सबको अच्छे से भून लेंगे खुशबू आने तक। आप देख सकते हैं ये सब अच्छे से भून गया है और बड़ी अच्छी सी इसमें से खुशबू आने लगी है। अब गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और ठंडा करके इसको पीस लेंगे। आप देख सकते हैं इन सबको अच्छे से हमने दरदरा सा पीस लिया है और कोथिंबीर वडी का खुशबूदार मसाला बिल्कुल रेडी है। अब एक बड़ी सी परात में हम धनिया को ऐड कर देंगे, यानी कि कोथिंबीर को ऐड कर देंगे। इसके बाद जो मसाला हमने बनाया है इसको ऐड कर देंगे। इसके बाद ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच Adrak-lasun पेस्ट और इसी के साथ ही ऐड कर देंगे एक छोटा चम्मच Ajwain. Ajwain को अच्छे से हाथ से क्रश कर लेना ताकि अच्छा सा फ्लेवर आ जाए इसका। और एक बड़ा चम्मच कश्मीरी Red chilli powder kothimbir vadi के अच्छे से कलर के लिए, आधा छोटा चम्मच haldi और एक छोटा चम्मच गरम मसाला ऐड कर दिया। एक चम्मच हमने यहाँ पे Saunf का पाउडर ऐड कर दिया है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा इससे। और खटास के लिए Amchur पाउडर और Hing ऐड कर दिया हमने आधा छोटा चम्मच। अब इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। अब स्वाद के अनुसार इसमें नमक ऐड कर देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। नमक ऐड करने से ये जो कोथिंबीर है, धनिया है, इसमें अच्छे से पानी छूट जाएगा और ये बिल्कुल गीली सी हो जाएगी, मॉइस्ट हो जाएगी। अब हमने यहाँ पर एक कप बेसन लिया है, लेकिन एक बार में नहीं ऐड करेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे और अच्छे से बेसन को कोथिंबीर में मिला लेंगे। और इसी के साथ ही कोथिंबीर वडी को क्रिस्पी करारी बनाने के लिए हम ऐड करेंगे तीन बड़े चम्मच चावल का आटा। अगर आपके पास में चावल का आटा नहीं है तो आप जो है मक्की का आटा, ज्वार का आटा, बाजरे का आटा, कोई भी आटा आप ऐड कर सकते हैं, उससे भी सेम अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। और अच्छे से मिला लेंगे इन सबको। अब दोबारा से थोड़ा सा बेसन ऐड कर देंगे और अच्छे से मिला लेंगे।
अब हम थोड़ा थोड़ा पानी लेकर इसके छींटे लगाएंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे। और आप देख सकते हैं थोड़ा सा पानी ऐड करने के बाद भी, यानी कि छींटे लगाने के बाद भी ये जो मिश्रण है कितनी जल्दी पतला हो रहा है। अच्छे से मिला लेंगे इसको। अब बाकी बचा हुआ बेसन भी ऐड कर देंगे और अच्छे से मिला लेंगे इसको। और इसके बाद में अब इसमें हम पानी के छींटे लगाएंगे और अच्छे से इसको गूंद लेंगे। पानी ऐड करने के बाद में ये जो मिश्रण है ये परात के साथ में चिपकेगा, तो इसको इस तरीके से चम्मच से निकाल लीजिए। और ये जो डो है ना, ये बिल्कुल टाइट नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारी कोथिंबीर वडी जो है बहुत ही हार्ड बनेगी और ना ढीला होना चाहिए। बिल्कुल सेमी सॉलिड हमने ये मिश्रण बनाना है। अब सबसे आखिर में आपने ऐड करना है एक छोटा चम्मच तेल। बीच में मसालों के साथ में तेल को नहीं ऐड करना है। इससे क्या होगा कि जो हमारी कोथिंबीर वडी है वो बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनेगी और करारी बनेगी। तेल को अच्छे से मिला लेंगे। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने कोथिंबीर वडी का मिश्रण तैयार कर लिया है। ये ना ज़्यादा ढीला है और ना ज़्यादा सख्त है। अब हमने यहाँ पर स्टीमर की प्लेट ली है और इसको हम ग्रीस कर लेंगे, तेल लगा लेंगे अच्छे से, ऊपर तक लगाना है तेल को। और यहाँ पर हम जो मिश्रण हमने बनाया है कोथिंबीर वडी का, इसको फैला देंगे अच्छे से। अगर मिश्रण हाथ से चिपक रहा है तो थोड़ा सा तेल का हाथ ले लीजिए और इसको अच्छे से फैला लीजिए। यहाँ पर हम कोथिंबीर वडी को जो है स्टिक्स का शेप देने वाले हैं। आप डायमंड शेप, स्क्वायर शेप भी दे सकते हैं। अगर आपको गोल शेप देना है कोथिंबीर वडी का तो आपने जो है इस मिश्रण के रोल बना लेने हैं। अब इसके ऊपर हम सफ़ेद वाले तिल फैला देंगे। इससे हमारी कोथिंबीर वडी दिखने में भी सुंदर लगेगी और बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो अच्छे से इसको फैलाकर प्रेस कर देंगे। और हाँ, अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। अब हमने स्टीमर में पानी गर्म कर लिया है और गैस की फ्लेम को मीडियम कर लिया है। पानी थोड़ा ज़्यादा ही ऐड करना है। अगर पानी सूख जाएगा उबलते उबलते तो कोथिंबीर वडी जो है कच्ची रह सकती है और जलने की स्मेल भी आ सकती है कोथिंबीर वडी में। यहाँ पर हमने प्लेट लगा दी है, ढक्कन लगा देंगे और 15 से 20 मिनट के लिए इसको स्टीम कर लेंगे। अगर आपके पास में स्टीमर नहीं है तो आप जो है कढ़ाई में या पतीले में पानी डालकर ऊपर से प्लेट में जो है मिश्रण को फैलाकर या उसके रोल बनाकर स्टीम कर सकते हैं। 20 मिनट हो गए हैं, चलिए चेक करते हैं। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल भी हाथ से चिपक नहीं रही है, इसका मतलब ये अच्छे से पक गई है अंदर तक। और यहाँ पर अब गैस को बंद कर देंगे और इसको ठंडा कर लेंगे और उसके बाद में कट करेंगे। अब ये अच्छे से ठंडा हो गया है और साइड से आपने जो है इसके किनारे छुड़ा लेने हैं नाइफ़ की सहायता से। अब इसको उल्टा कर लेंगे और निकाल लेंगे। अब इसको हम कट कर लेंगे। अब जब ये अच्छे से ठंडा हो जाए तभी कट करना है, वरना वड़िया जो है टूट सकती है। और यहाँ पर हम स्टिक्स के शेप में इसको कट करने वाले हैं। आप जो है डायमंड शेप में या स्क्वायर शेप में भी इसको जो है कट कर सकते हैं।
आप देख सकते हैं कोथिंबीर वडी को हमने यहाँ पर स्टिक्स के शेप में कट कर लिया है। इसे आप ऐसे भी खा सकते हैं और इसे स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं और जब चाहो फ्राई कर सकते हैं। तो चलिए अब इसको फ्राई कर लेते हैं। अब हमने यहाँ पर तेल गरम कर लिया है। गैस की फ्लेम को मीडियम कर लेंगे। अब इसमें कोथिंबीर वडी को ऐड कर देंगे। एक बार में जितनी वड़ियाँ आती हैं उतनी वड़ी ऐड कर देंगे और ध्यान रहे छोटी कढ़ाई में ही आपने फ्राई करना है, वरना बड़ी कढ़ाई होती है तो तेल ज़्यादा वेस्ट हो जाता है। अब यहाँ पर अभी इसको सेट होने देते हैं, इसके बाद में इसको पलटेंगे जब ये थोड़ी सी ऊपर आने लगेगी। तो यहाँ पर ये ऊपर आने लगी है तो यहाँ पर हम इसको पलट देंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक इसको फ्राई कर लेंगे। कोथिंबीर वडी जो है स्टीम हुई है, मतलब ये अच्छे से पकी हुई है, तो इसे फ्राई करने में गोल्डन ब्राउन होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और आप यहाँ पर देख रहे हैं कोथिंबीर वडी का बढ़िया सा गोल्डन कलर आने लगा है। थोड़ा इसको और फ्राई कर लेते हैं। अब आप देख सकते हैं कोथिंबीर वडी का बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। अब इनको हम निकाल लेंगे। अब दूसरे बैच की कोथिंबीर वडी ऐड कर देंगे और इनको भी गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। दूसरे बैच की कोथिंबीर वडी भी गोल्डन ब्राउन हो गई है, अब इनको निकाल लेंगे। ऐसे ही बाकी बची हुई कोथिंबीर वडी को भी फ्राई कर लेंगे। सारी कोथिंबीर वडी को हमने फ्राई कर लिया है और आप देख सकते हैं यहाँ पर कोथिंबीर वडी जो है कितनी बढ़िया लग रही है, कितने बढ़िया इसके लेयर्स आए हैं और ये कितनी करारी लग रही है। अंदर तक ये बहुत ही क्रिस्पी और करारी बनी है और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके लेयर्स कितने अच्छे से दिख रहे हैं। और चलिए इसको तोड़कर चेक कर लेते हैं। और ये देखिए देखिए अंदर तक ये बिल्कुल क्रिस्पी है। तो चलिए इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। कोथिंबीर वड़ी की प्लेटिंग हमने कर ली है और इसे सर्व किया हमने रेड चिली सॉस के साथ में। आप चाहो तो इसे हरी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस बनती है, बहुत ही हेल्दी रेसिपी है और इसे आप snacks के तौर पर, टी टाइम के तौर पर कभी भी ट्राई कर सकते हैं। बच्चों के टिफ़िन के लिए, बच्चों के लिए बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक ऐसी नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।